नमस्कार दोस्तों, Knowledge Hub चैनल में आप सभी का स्वागत है। Let's learn together. आज का हमारा टॉपिक है Trimix flooring. Trimix flooring कहाँ इस्तेमाल करते हैं, उसमें कौन कौन से इक्विपमेंट लगते हैं और इसका प्रोसीजर क्या है, यह आज हम डिटेल में देखेंगे। एक Trimix flooring का एक practical video है। इसमें आप देख सकते हैं ये Ajax fiori एक सेल्फ लोडिंग कंक्रीटिंग इक्विपमेंट है। इसका मतलब 2 क्यूबिक मीटर इसका कैपेसिटी है। इसमें आप देख सकते हैं कि वो बकेट है, वो बकेट में पूरा कंक्रीट का इंग्रेडिएंट्स डालते हैं, जैसे सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट्स। और ये पूरा ये बकेट वो पूरा हंडी में मिक्सचर मशीन में उसमें डालते हैं पूरा इंग्रेडिएंट्स। उसके साथ ही वो पूरा अंदर में उसके पैंट्स वगैरह रहते हैं, वो पूरा घूम के कंक्रीटिंग का प्रॉपर मिक्सिंग होता है। और उसके बाद ही ये कंक्रीटिंग जहाँ हम लोगों को कंक्रीटिंग पोर करना है वो लोकेशन पे उसको पोर करते हैं। इसको आप देख सकते हैं। ये अजैक्स करके एक कंपनी है, उस कंपनी का ये मशीन है, बहुत ही अच्छा मशीन है। इसमें देखिए आप पूरा वो लोडिंग हो गया, वो पूरा मिक्सचर घूम रहा है, इसके साथ ही कंक्रीटिंग का मिक्सिंग हो रहा है। अभी आप देख सकते हैं इधर यहाँ Trimix flooring कर रहे हैं, या थिकनेस ज़्यादा होने की वजह से यहाँ रेनफोर्समेंट दिया हुआ है। साइड से पूरा देख सकते हैं आप चैनल का सपोर्टिंग दिया हुआ है और ये अभी कंक्रीटिंग हो रहा है। अब ये कंक्रीटिंग करते समय साइड में आप देख सकते हैं वो स्क्रीन वाइब्रेटर लगा हुआ है। और ये कंक्रीटिंग स्क्रीन वाइब्रेटर होने के बाद फ्लोटिंग मशीन वगैरह यूज़ होने के बाद में कैसा लगता है उसका एक पिक्चर है, क्लियरिटी है। इसमें आप देख सकते हैं कि लेवलिंग होने के बाद ये Trimix का प्रोडक्ट कैसे दिखता है। इसमें ये फ्लोटिंग मशीन है, Floater machine बोल सकते हैं आप इसको। ये आप पूरा देख सकते हैं, पूरा सरफेस उसका कैसा है, एकदम लेवल में हुआ है। इसके साथ ये डीवाटरिंग मतलब जैसे हो रहा है, जैसे वैक्यूम डीवाटरिंग है, इसमें जो भी एक्सेस वाटर है वो मशीन लगाने के बाद में उसमें से जो पानी है वो पूरा पानी बाहर निकल रहा है, ये आप देख सकते हैं। और इसके बाद लास्ट में ये groove cutting, ये पूरा जॉइंट में पैनल में जहाँ है रिक्वायरमेंट उसके हिसाब से ये groove cutting करते हैं।
Trimix flooring का मतलब क्या है? Trimix flooring एक मेनली इंडस्ट्रियल फ्लोर्स या फिर पार्किंग फ्लोर्स वहाँ यूज़ किए जाने वाला फ्लोरिंग है। इसका मेन पर्पज़ है इंडस्ट्रियल पर्पज़, जहाँ एक रिजिड सरफेस की ज़रूरत होती है। मेनली मशीन फाउंडेशन हो गया, लाइट लोड कैरियर हो गया, लाइट लोड कैरियर व्हीकल हो गया, लाइट वेट क्रेन्स हो गया। और जहाँ पे मेनली ज़्यादातर बियरिंग एंड टीयरिंग प्रॉपर्टीज़ इसके जो प्रोवाइड कर सकते हो, ऐसा फ्लोरिंग जहाँ रिक्वायरमेंट है वहाँ Trimix flooring यूज़ करते हैं। Trimix flooring में कंक्रीट का यूज़ जो रहता है वो जनरली 1 1.5 3 या M20 बोल सकते हैं उसको। जैसे 1 सीमेंट हो गया, 1.5 सैंड हो गया और 3 स्टोन एग्रीगेट्स हो गया।
इसमें कभी कभी 112 भी यूज़ किया जाता है, जैसे जब बेटर वेयर और टीयर की ज़रूरत है, जैसे M25 एक सीमेंट हो गया, एक सैंड हो गया और ये दो एग्रीगेट हो गया। इस टाइप के फ्लोरिंग में जहाँ अगर थिकनेस ज़्यादा है तो रेनफोर्समेंट भी दिया जाता है, जैसे एक रेनफोर्समेंट का जाली दिया जाता है, मेन बार्स और डिस्ट्रीब्यूशन बार का एक जाली रहता है वो दिया जाता है, वो थिकनेस के ऊपर डिपेंड है। और अगर कंक्रीट का थिकनेस इसमें जैसे 100 mm से 200 mm तक रह सकता है। इसमें कई कई जगह इसका PCC 148 का बेड भी दिया जाता है और स्टोन सोलिंग भी उसके नीचे किया रहता है, जैसे 230 mm to 300 mm तक का स्टोन फ्लोरिंग। इंडस्ट्रियल फ्लोरिंग जहाँ रहता है वहाँ PCC जो भी रहता है वो 100 mm तक रखते हैं और फ्लोर कंक्रीट जनरली 150 mm तक रखते हैं। और मेनली हेवी ड्यूटी एरियाज जैसे वेयर हाउस, गैरेज और मशीन शॉप्स में ये इतना थिकनेस मेंटेन करते हैं। अभी Trimix कहाँ यूज किया जाता है? सबसे पहले इंडस्ट्रियल फ्लोर, जैसे आप देख रहे हैं इमेज में। सेकंड है मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, इधर देख रहे हैं। थर्ड है वेयर हाउसेस, इधर आया है। फोर्थ है गैरेजेस, उसके बाद है इंडस्ट्रियल रोड्स, उसके बाद है वर्कशॉप्स और उसके बाद है स्टोर रूम्स। तो ये अलग अलग जगह में Trimix flooring का इस्तेमाल करते हैं। अभी VDF flooring क्या है? Vacuum De-watering flooring. ये Trimix कोई कुछ लोग इसके हम लोग VDF flooring भी बोलते हैं, जैसे Vacuum De-watering flooring. ये Vacuum De-watering flooring की वजह से कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ की इंक्रीज होते हैं, टेंसाइल स्ट्रेंथ इंक्रीज होती है, अब्रेजन रेजिस्टेंस और इंक्रीज होता है और इसके साथ ही श्रिंकेज मिनिमाइज होता है। और फ्लोर रैप्स के लिए VDF flooring mainly high strength, longer life, better finish और फास्टर वर्क के लिए यूज करते हैं। ये वैक्यूम डीवाटरिंग एक प्रोसेस है जो स्ट्रेंथ, ड्यूरेबिलिटी इंप्रूव करती है कंक्रीट की। और वो कैसे इंप्रूव करती है कि उसमें जो वाटर सीमेंट रेशो में वाटर रिड्यूस करके या फिर एक्सेस वाटर जो है वो रिड्यूस करते हैं। और वो कैसे रिड्यूस करते हैं? जब भी लेइंग होता है Trimix का, ऐसा Trimix लेइंग लेवलिंग होने के बाद में वो मशीन यूज़ करके, वैक्यूम पंप यूज़ करके उसमें से जो वाटर है उन पानी निकालते हैं और उसमें वाटर सीमेंट रेशो थोड़ा रिड्यूस करते हैं और उसके साथ ही ये वो कंक्रीट के लिए भी अच्छा रहता है, उसका स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी के लिए अच्छा रहता है। इसमें 0.5 to 1% of cement mainly dewatering के समय या फिर वो पानी निकालते समय चला जाता है या फिर उसमें से निकलता है। अभी कौन कौन से टूल्स रिक्वायर्ड है? सबसे है वैक्यूम डीवाटरिंग पंप, उसके बाद है Floater machine, आप स्केच में इमेज में देख रहे हैं, और उसके बाद है Double beam screen vibrator. ये जो Double beam screen vibrator है, जैसे हम लोग कंक्रीट ले करते हैं, ले करने के बाद में इसको पूरा इस थ्रू आउट पैनल इसे घुमाते हैं। इस ये वाइब्रेशन और लेवलिंग साथ में करता है, वाइब्रेशन भी करता है और एक जनरल लेवल भी करता है। ये वैक्यूम डीवाटरिंग पंप है, ये पूरा जो पानी रहेगा वो पानी कंक्रीट में से Trimix में से निकालता है। और एक Floater machine है, Floater machine ये पूरा कंक्रीट का लेवल करता है। अभी प्रोसीजर देखेंगे हम Trimix flooring का प्रोसीजर। सबसे पहले जो भी सरफेस है जहाँ हम लोगों को कंक्रीट करना है उसको हैकिंग करके उसको थोड़ा रफ बनाया जाता है, क्लीन किया जाता है। वहाँ को भी dust, grease, loose particle material जो भी है उसको हटा करके पूरा सरफेस क्लीन करते हैं। उसके बाद वहाँ कंक्रीट लेइंग करते हैं। एक वहाँ कंक्रीट लेइंग करने से पहले वहाँ एक शटरिंग या फिर पैनल बना के रखते हैं। पैनल के तो चारों साइड में चैनल या फिर एंगल जो थिकनेस के हिसाब से लगा करके उसका शटरिंग प्रॉपर बनाते हैं। उसके फिर बाद में उसके अंदर कंक्रीटिंग करते हैं। अगर थिकनेस ज़्यादा रहेगी तो वहाँ रेनफोर्समेंट भी डालते हैं। एक कंक्रीटिंग करने के बाद में पूरा पैनल क्लियर भरने के बाद में, मतलब पूरा कंक्रीटिंग एक साथ करने के बाद में ये dewatering machine, vacuum dewatering machine use करते हैं, जो Trimix flooring में सबसे इम्पोर्टेंट है। वो जो डीवाटरिंग मशीन, उसमें जो एक्सेस वाटर है कंक्रीटिंग से, वो टॉप लेयर में से एक्सेस वाटर निकालता है और इसमें वो सीमेंट और सैंड को ज़्यादा नुकसान ना करते हुए वो एक्सेस वाटर वो मशीन से निकालता है। अब ये कंक्रीटिंग कंप्लीट होने के बाद रैमिंग और वाइब्रेटिंग करते हैं। उसके साथ ये Double beam screen vibrator, जैसे हमने पिछले इमेज में देखा, वो double beam screen vibrator use करके उसको लेवलिंग करते हैं और वाइब्रेशन भी करते हैं। और ये लेवलिंग फर्स्ट ट्रैवलिंग बोलते हैं, उसके साथ जब कंक्रीट फ्रेश रहता है। ये प्रोसेस मेनली कंक्रीट का स्ट्रेंथ इंक्रीज करने के लिए एज वेल एज उसका एब्रेजन रेजिस्टेंस ऑफ फ्लोर उसके लिए भी यूज करते हैं। इसके बाद हम Floater machine यूज करते हैं। Floater machine mainly finishing और लेवलिंग के लिए यूज करते हैं। ये ज़्यादातर at the time of finishing और लेवलिंग करके, और दूसरा चीज़ ये मेनली श्रिंकेज का अवॉइड करता है। अभी इसके बाद हम लोग ग्रूव कटिंग करते हैं। अभी ग्रूव कटिंग क्या है हम देखेंगे। ग्रूव कटिंग एक टेक्निक है जो मेनली जॉइंट्स को कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है। एक कंक्रीट मतलब क्रैक्स को अवॉइड करने के लिए या फिर जो एक्सपांशन वगैरह होता है वो कंक्रीट जनरली एक्सपांड और कॉन्ट्रैक्ट होता है, जैसे चेंजेस ऑफ टेम्परेचर, तो मॉइस्चर कंटेंट ऑफ एयर जो रहता है वो सीमेंट के सूखने के ड्राई होने की वजह से श्रिंकेज होने के चांसेस हैं और श्रिंकेज की वजह से क्रैक्स आने के चांसेस हैं। जैसे मेनली ज़्यादातर कंक्रीट के सरफेस में क्रैक्स आने के चांसेस है, इसीलिए ये ग्रूव कटिंग हर जॉइंट में, पैनल के जॉइंट में ग्रूव कटिंग करते हैं। अभी हम देखेंगे फीचर्स ऑफ Trimix flooring. सबसे पहले डस्ट रूफ एंड क्लीन, उसके बाद है increases abrasion resistance of floor, उसके बाद है सील्ड, उसके बाद है हाई वेयर रेजिस्टेंस, और फिर हेवी ड्यूटी परफॉर्मेंस फ्लोर और गुड रेजिस्टेंस और increase life of concrete of trimix flooring. इसका रेट जो Trimix flooring का है जनरली अभी रुपीज़ 18 से 20 रुपये पर स्क्वायर फीट चल रहा है। इसमें थिकनेस के ऊपर और स्पेसिफिकेशन के हिसाब से रेट वेरी होता है। ये सिर्फ लेबर, मटेरियल, मशीनरी, इक्विपमेंट का है। जैसे अभी ग्रूव कटिंग का रेट्स अलग रहता है, उसके ग्रूव कटिंग करने के बाद उसके अंदर Sealent filling करते हैं, बिटुमिन सीलिंग, उसका रेट अलग होता है। तो उसके हिसाब से जनरल रेट है ये 18 से 20 रुपये पर स्क्वायर फीट।
तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक। आज का वीडियो आपको कैसे लगा आप ज़रूर कमेंट कीजिए। अगर पहली बार मेरे चैनल देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियोस लाइक और शेयर कीजिए और साइड का बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।